So hello friends and welcome to our view blog. और आज हम बात करने वाले हैं himalayan 452, the new Himalayan, and this is 2024 October model. और uh, इसमें क्या-क्या चीज़ें हैं, हम आज एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस पर ये वीडियो करने वाले हैं। अभी मैं हूँ uh, अल्मोड़ा के आसपास जागेश्वर धाम, और पहाड़ों में इस बाइक का रिव्यू करने से बेस्ट प्लेस तो कोई हो ही नहीं सकती। एट सिर्फ himalayan खुद बोलता है, उसके इंजन का नाम है शेरपा 450। सो let's see कितने एडवांटेजेस हैं इसके और क्या-क्या डिसएडवांटेजेस जो मुझे लगे इस बाइक के बारे में, सब पर डिस्कस करेंगे डिटेल में। तो सबसे पहला एडवांटेज जो है, क्योंकि मैं इससे पहले राइड करता था Meteor 350 classic, means royal Enfield की मीटियोर 350, और उसमें वेट ज़्यादा होने की वजह से और थोड़ा पिकअप का इशू था। एंड इसमें पावर ज़्यादा होने की वजह से 47 न्यूटन टॉर्क का जो पावर है उसकी वजह से इस पर पिकअप बहुत अच्छा है। आप किसी भी इंक्लिनेशन पे इसको लेकर जाओगे, जब अभी तक मैंने इसको ऑलमोस्ट 400 किलोमीटर्स राइड किया है कल से लेकर अभी तक, और पूरा राइड मैं जिसमें से 300 200 किलोमीटर्स ऑलमोस्ट सिर्फ पहाड़ों में ही राइड किया है। और पहाड़ों में जो इंक्लिनेशंस होते हैं, जब आप ऊपर की तरफ जाते हो, तो जिस हिसाब से पहले मैं मीटियोर के लेके चलता था, मीटियोर को मुझे फर्स्ट गियर में या सेकंड गियर में जो है पुश करना पड़ता था, और अगर सेकंड गियर में भी कभी-कभी नहीं पुश हो पाती थी, पहले गियर में करना पड़ता। But this Himalayan 450 can push you on third gear also. मैं फोर्थ गियर पे चला रहा हूँ पहाड़ों में, पहाड़ों के रास्तों पे जहाँ पे बार-बार नीचे ढलान और इंक्लिनेशन आ रहा है, वहाँ पे फोर्थ गियर में चल रही है बाइक और ईजिली चली जा रही है। थर्ड गियर में बहुत ईजिली चली जा रही है, कितना भी इंक्लिनेशन हो। बहुत ज़्यादा इंक्लिनेशन स्टीप आ जाए तो फिर second gear obviously, but third gear में आराम से चल रही है, फोर्थ गियर में भी बहुत आराम से चल रही है। So this is what is first advantage of this bike. And second advantage is जो हैंडलिंग है इसकी, क्योंकि ओपन बाइक है, थोड़ी मीटियोर क्रूज स्टाइल बाइक है, सो इसका जब ओपन आप हैंडल बार कवर करोगे तो कॉर्नरिंग में बहुत अच्छा लगता है और कोई दिक्कत नहीं होती है, कॉर्नरिंग में आप लेकर जा सकते हो बाइक को अच्छी तरीके से। And third advantage is its fuel tank, <laughs> क्योंकि 17 लीटर्स का एक बड़ा फ्यूल टैंक है जो काफ़ी अच्छा कैपेसिटी देता है। और एवरेज की मैं बात करूं, अभी जो मैंने uh, जो भी एवरेज रिकॉर्ड किया है आप देख पा रहे होगे, वो अभी तक 28, मैं एक बार चेक करता हूं अभी एवरेज मैंने क्या इस ट्रिप पे क्या एवरेज हुआ है वो हम ज़रा चेक करते हैं सबसे पहले। और क्योंकि मैं ट्रिप बनाकर चला था वहाँ से, सो 28 का जो है, 28 के एम पी एल का एवरेज अभी ये बाइक मुझे दे रही है, जिसमें 385 किलोमीटर्स में घर से लेकर चल चुका हूँ। So the average is डिसेंट। आप 450 सीसी बाइक से और ज़्यादा क्या एक्सपेक्ट कर सकते हो with this much power, 47 newton mark में और सिक्स गियर, सिक्स गियर बॉक्स। तो 28 K M P L is a good average मेरे हिसाब से। आपको क्या लगता है कि एवरेज कम है या फिर ज़्यादा है, तो प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा। अब बात करते हैं अगले एडवांटेज की। ऑब्वियसली बात है, एक एडवेंचर बाइक है, so you get a lot of spaces with saddles and engine guards. आप ज़्यादा सामान लोड कर सकते हैं, दो लोग इजीली बैठ सकते हैं। सीट्स आर बिगर, बट अच्छी हैं ये मैंने अभी तक नहीं बोला है, बट सीट की बात अभी हम आगे करने वाले हैं। एंड uh, बाकी इस बाइक में बहुत अच्छा लगा मुझे। और लिक्विड कूल्ड इंजन है तो आपको ज़्यादा हीट, एक्चुअली में अगर आप सिटी राइड करते हो, क्योंकि जो मैंने शुरुआत में सिटी राइड की है उसमें काफ़ी हीट, अगर आप प्रॉपर आपका ये जो <coughs> लेग है कवर्ड नहीं है तो आप हीट फील करेंगे। ऑब्वियसली बात है कि इतनी हीट तो ऑब्वियसली देगा ही इंजन। सो advantages ऑलमोस्ट ये हो गए। और फिर नया आपका एक डिजिटल मीटर भी है इसमें, तो आप एनालॉग एंड डिजिटल दोनों मीटर्स में कन्वर्ट कर सकते हो, दोनों ऑप्शन आपको मीटर में मिलते हैं। So this is good. And अगर टी पी एम एस इसमें होता तो और भी ज़्यादा अच्छा हो जाता। अब बात करते हैं हम, ये सारे एडवांटेजेस की बात कर ली है, अब ज़रा बात करते हैं इसके डिसएडवांटेजेस के। तो डिसएडवांटेजेस में पहला, अगर इसमें टी पी एम एस मिल जाता तो बहुत अच्छा रहता, जिससे कि टायर प्रेशर हमें पता चल पाता। फ़िलहाल इसमें ऐसा कुछ नहीं है। एक डिसएडवांटेज जो मुझे बहुत ज़्यादा लग रहा है वो जब हम हेलमेट में कैम लगा हुआ है और उसकी जब हम रिकॉर्डिंग करते हैं तो इसकी स्क्रीन जो है वो फ्लिकर करती है। आ, उसका एक और सोल्यूशन है, बट वो आईफोन में है, उस सेटिंग्स जो पी ए एल फॉर्मेट होता है वीडियोस का, वो अगर आप अगर उसको अप्लाई करते हैं तो स्क्रीन फ्लिकर नहीं करती है। बट हम मोबाइल फ़ोन में हम तो कैम यूज़ कर रहे हैं तो ये थोड़ा सा एक इशू है। <coughs> सबसे बड़ा एडवांटेज अब उसका डिसएडवांटेज जो सबसे बड़ा मुझे लगा वो है इसकी seat. Seats are not comfortable at all. जो स्टॉक सीट है अभी इसमें मैंने कोई चेंज नहीं करवाया है, स्टॉक सीट है जो बाइक के साथ आती हैं, और इससे मैं बिल्कुल डिससेटिस्फाइड हूँ। ये बिल्कुल भी टूरिंग के लिए नहीं है। आप हार्डली 50 60 70 किलोमीटर चलाओगे और आपको फील होने लगेगा कि आपके बैक में पेन हो रहा है, आपके हिप्स में जो है वो नमनेस आ रही है। सो आई नीड कि अगर आप बाइक ले रहे हो himalayan 450 तो, और अगर आप प्लान कर रहे हो कि लंबे रूट की वजह से ले रहे हो कि 400, 300, 200 किलोमीटर्स की लॉन्ग लॉन्ग राइड्स लेनी है, तो सबसे पहले आपको सीट चेंज करनी होगी और मुझे भी सबसे पहले यही करना होगा। So this is the biggest disadvantage for this. And obviously light, her her bike और हर कार में यही डिसएडवांटेज होता है कि लाइट्स बहुत कम होती हैं, लाइट्स बहुत धीमी होती हैं, तो रोड पे थोड़ा सा गड़बड़ करता है मामला। सो, ये फ़िलहाल कुछ मेजर disadvantages थे और ऐसा कोई बड़ा कोई और दूसरा डिसएडवांटेज तो मुझे लगा नहीं। सो, फ़िलहाल अभी तक के राइड में जो मुझे सबसे मेजर डिसएडवांटेज लगे वो मैंने आपके साथ शेयर किए हैं। अगर आपको और भी कोई disadvantages लग रहे हैं तो प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा। आई होप कि इस वीडियो में आपने ज़रूर कुछ ना कुछ इन्फॉर्मेशन गेन की होगी। And thank you very much guys. तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्द, तब तक के लिए बाय बाय।